और रुख करते हैं अगली खबर का बीका नेर अपने इस्थापना का शनिवार को 533वा इस्थापना दिवस मना रहा है हाला कि कुरूना के चलते इस बार कारिक रमायो जित नहीं होंगे लेकिन इस बार ये सुखत संयोग ही कहा जाएगा कि रमजान और अक्षेत रितिया एक ही दिन है धर्मगुर्वों और मॉल्वियों ने घर पर रहकर ही प्रार्थना की अपील के है रजगुलों की मिठास और भुजया के तीखे बन के लिए जाने जाने वाला शहर बिकानेर कई माईनों में खास है फिर चाहे यहां का विश्व प्रसित करणी मंदीर हो या फिर जुनागड का अतिहासिक दुर्ग आगर्शक हवेलियां विदेशी परियटकों का मन महुती रही है लेकिन कोरोना संकट में हर तरफ विरानी चाही है 533 विस्थापना दिवस पर इस बार वो काटा वो मारा सुनने को नहीं मिलेगा आसमान में पतंगों के पेच नहीं लड़ेंगे सालों से बनते आ रहे चंदे बने जरूर है लेकिन इन पर भी इस बार कोरोना से बचने के संदेशी उकेरे गए है कितने सालों के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है कि रोजे भी शुरू हो रहे हैं और विकानेर अपने इस्थापना दिवस भी बना रहा है ये बड़ी जिम्मेदारी है हमारे बीकानेर के गंगा जमूनी तहजीब जो हमें ये सिखाती है कि आपसी प्रेम भाईचारा ही सब कुछ है और यही देखने में आ रहा है कि सभी बड़े लोग पुजारी ये लोगों को कह रहे हैं फिर चला जाएगा लेकिन हमारा शहर फिर से खिल उठेगी मीठी, मिस्री रो, ठिकानो, केसर, भरियो, मखानो, बीकेर हटसू हुई थरपना वो शहर है हमारो बीकानो हालांकि स्थापना दिवसपर कलेक्चर कुमार पाल ने बीकानेर के लोगों के जिन्दा दिली, प्रेम और सुहर्द की तारीव करते हुए वधाई थी धर्म गुरुओं के साथ कलेक्टर ने बैठक कर अपील भी की कि कोरोना के मत्दिनसर एहतियात बरती जाए दोनों धर्म के लोग समझते हैं कि जीवन के लिए एहतियात बरतना ज़रूरी है हिंदू पंडित और मुसलिम धर्म गुरु भी कलेक्टर की अपील से सहमत नजर आते हैं वो भी अपने अनुयाईयों से घर पर रहकर इबादत पूचा अपरातना करने के अपील करते हैं रोजा रखने के ताकत रखते हैं वोई रोजा रखे हैं क्योंकि अल्ला तल्ला कुरान पारिक में एक साथ फर्माता है अगर तुम मरीज हो तो तुम पर रियाएट की जाती है तो इस महोल को दिखते हुए जो बिमार आदमी है जो बुढ़े आदमी है वो रोजा रखने से पेरेज करें और इसका कफार अदा करें ये जगे कतित होके पतंग वाजीना करें ये विश्व सान्ति के लिए प्रभू से पराथ ना कर सकते हैं मामर तुम्जे का और भगवती का मंत्र जाप करें और सभी अपने घर पे बैठके करें हालंकि अभी लेखागार के निदिशक डोक्टर महेंदर खडगावत कहते हैं कि बीकानेर में 1918 के आसपास कोलेरा चिकन पोक्स जैसी बिमारियों से 60,000 से ज्यादा लोगों के मौत हुई थी लेकिन बीकानेर के लोगों और ततकालिन राजाओं के महनत से सब कुछ पटरी पर आ गया था उस वक्त तो साधन भी नहीं थे इसलिए घवराने के वज़ाए जागरुकता बरते वाकई बीकानेर का इतिहास भी यही कहता है कि मुश्किल से मुश्किल दोर में यहां सब कुछ ठीकी रहा आज भी अमन भाई चारा कायम है लक्षमान रागाव वस्ट अनिया न्यूस पीकानेर